Good evening friends and welcome to my channel. अब हम देखते हैं क्या सेंटीमेंट बना है, कैसे आज की ट्रेडिंग मॉर्निंग में रही है और अभी फर्दर कैसे रहने वाली है। लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो जरूर लाइक का बटन सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना मत भूलिए, जिससे आपको टाइमली नोटिफिकेशन के साथ अपडेट मिलती रहे। यहाँ जो भी कंटेंट आपको दिए जाते हैं सारे प्राइस पैटर्न के बेस में दिए जाते हैं, तो आपको जब भी ट्रेडिंग करना है अपने रिस्क रिवार्ड को मैनेज करते हुए आप ट्रेडिंग का भी प्लान करें, अदरवाइज आपको यहाँ से जितना आप प्रॉफिट नहीं करेंगे उससे ज़्यादा लॉस भी कर सकते हैं, क्योंकि ये दोनों साइड का गेम रहता है। यहाँ पे आपको बायर भी रहते हैं, सेलर भी रहते हैं, तो हमें उन दोनों के बीच में से स्मार्टली अपने वर्क को निकालना होता है। साथ में टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है, यहाँ से आप मुझसे जुड़ सकते हैं। इसमें मैंने आपके लिए रेंज पोस्ट किया था लगभग एक बजे के आसपास कि मार्केट अभी रेंज में बन रहा है। जब भी कभी रेंज बनती है तो उसके आसपास मार्केट हमें अच्छा ट्रेंड देखने को मिलता है, वो किसी भी साइड हो सकता है। रेंज का हमें हाई और लो मार्क करके रखना होता है। अब देखते हैं क्या इसने वर्क किया है या नहीं किया, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाता है। फ्रेंड्स, जब हम देख रहे थे लगभग एक बजे के आसपास मैंने आपको पोस्ट किया था, उस समय ये कैंडल बनने की कोशिश कर रही थी, जो ये रेंज बना रहा था, ऊपर गई, फिर सेकंड कैंडल जो इसने बनाया है ये पूरे दिन को मूव को कैप्चर करता हुआ लगभग 300 के आसपास से इसने दोबारा से रिकवरी करने की कोशिश किया है। अब 300 के आसपास आया था, लेकिन हमारा जो प्रेडिक्शन था इसने लो का जो फॉर्मेशन किया है, अगर इसको देखते हैं 271 का है। हमने जो यहाँ पे देखा था कि मार्केट 70,000 तक आ सकता है, लेकिन अगर मार्केट यहाँ से कुछ रिकवर कर रहा है तो उसके पीछे कुछ ना कुछ रीजन होगा। उस रीजन को अगर आप देखने की कोशिश करते हैं तो मार्केट कहीं ना कहीं कुछ सेंटिमेंट्स लेके चलता है और लगातार अगर डाउन मूव में आ रहा है तो वहाँ पे या तो मार्केट एक हॉल्ट कैंडल बनाता है या फिर एक प्राइस पैटर्न ऐसा होता है कि मार्केट में कुछ चेंजेस होने वाले हैं। आप यहाँ पे देखेंगे तो कहीं ना कहीं छोटी छोटी कैंडल्स बनती हुई दिखाई पड़ेंगी। प्लस माइनस आपको 100 पॉइंट लेके चलना होता है, इसमें हम क्लियर कट देखते हैं। हमारा प्रेडिक्शन था मार्केट एटलीस्ट यहाँ पे 70,100 तक आता तो हमें अच्छा यहाँ से एक अप मूव मिल सकता था, लेकिन इसके इस तरह के मूवमेंट को हमारा भी प्रेडिक्शन नहीं था कि मार्केट इतना ऊपर निकल सकता है। फिलहाल जब इसने 70,800 के ऊपर निकलने की कोशिश किया तब यहाँ पे थोड़ी बाइंग अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिखाई पड़ी थी, क्योंकि डे के हाई रेंज को ऊपर निकाल रहा था। कि हमें केवल यहाँ पे सेफ साइड में ही ट्रेड करना होता है, ये हमें फर्स्ट देखना है। ट्रेड हमें डेफिनेटली मिलते हैं, जैसे कभी मार्केट जब ट्रेंड होता है तो हमें उसको पकड़ना होता है। जब मार्केट रेंज में रहे तो उस टाइम हम थोड़ा सा वेट एंड वॉच कर सकते हैं। अभी मार्केट के लिए जो सिचुएशन बनती हुई दिख रही है 71,000, अब यहाँ पे सपोर्ट का काम करेगा, और उससे थोड़ा सा अगर वीक सपोर्ट की बात करते हैं, अगर उसको ब्रेक करता है 70,800 पे आपको डेफिनेटली एक सपोर्ट देखना ही होगा। अगर मार्केट इससे नीचे निकलता है तो यहाँ से हमें निकलने की कोशिश करनी पड़ेगी, अदरवाइज मार्केट में अभी ऊपर की तरफ अगर क्लोज करता है, इसे दो दिन के रेंज के आसपास लगभग पहुंचने वाला है, लेकिन इसका टॉप को अगर देखेंगे तो 72,000 है। फिलहाल अभी मार्केट के लिए हम 71,000 और उसके बाद में 70,800 दो रेंज लेके चलेंगे। इन दोनों रेंज के बाद ही मार्केट में नेगेटिव बनेगा, अदरवाइज मार्केट में थोड़ा सा अभी इसी बीच में क्लोजिंग करना चाहिए। 70,300 400 का रेंज ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है। मार्केट देखते हैं इसको कैसे रिएक्ट करता है। अगर फोर आवर सेटअप में हम देखने की कोशिश करें फ्रेंड्स तो फोर आवर सेटअप में अगर हम देखने की कोशिश करते हैं तो यहाँ से इसने जो कैंडल बनाई है ये थ्रू आउट एक ही कैंडल बनी है, लगभग साढ़े सात सौ से आठ सौ पॉइंट की है। लेकिन यहाँ पे हमें ऐसा पैटर्न नहीं देखने को मिला कि हायर हाई कर रहा है। अभी एक ही कैंडल है तो हम यहाँ पे अगर आपने बाइंग अपॉर्चुनिटी देखी है तो यहाँ से आपको स्टॉप लॉस ट्रेल करते हुए चलना होगा। नीचे बेस बनाया था लेकिन इतना ज़बरदस्त फॉर्मेशन होगा ऐसा प्रेडिक्शन नहीं था। अभी आपको थोड़ा सा फ्रेश बाइंग के लिए स्ट्रॉन्ग अमाउंट के साथ थोड़ा सा वेट करना चाहिए as per my view. Otherwise आपको यहाँ पे भी क्लियर मूव नहीं, क्योंकि दोबारा से ये कि रेजिस्टेंस जोन ही है जो 71,400 का लेवल है। अल्टीमेटली मूव अच्छा है, अगर ये सस्टेन करता है तो नो डाउट हमें एक अच्छा मूव आने वाले टाइम में देखने को मिलेगा। अगर हम फोर आवर के बाद में डेली टाइम फ्रेम में देख लेते हैं तो डेली टाइम फ्रेम में silvermicro का हमने आज मॉर्निंग में देखा था कि एक छोटी कैंडल बनाने की कोशिश करेगा, लेकिन मार्केट में मूवमेंट अच्छा रहा है और ये मूव अब क्लोजिंग पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखते हैं तो लगभग 71,400 यहाँ भी बनता हुआ दिखाई पड़ रहा है। तो हमारा आज का यही व्यू रहेगा, 71,400 से लेकर 71,000 के बीच में मार्केट क्लोज करना चाहिए। Let's see, देखते हैं कैसे इसमें हो सकता है, क्या इसमें सेंटीमेंट रहेंगे। फिलहाल मार्केट के हम स्टॉप लॉस ट्रेल करते ही यहाँ पे देखने वाले हैं। जब भी हमें Trade करना है हमारा जो टारगेट रहता है बहुत बड़ा नहीं रहता है, हम मार्केट के साथ चलते हैं। जैसे मार्केट हमारे अगेंस्ट होता है, डायरेक्टली प्रीवियस कैंडल को जब ये निकाले तो हमें इमीडिएट वे से निकल जाता है। आवरली टाइम फ्रेम में डेफिनेटली आपको देखना चाहिए। थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।